वेट्रेट क्रिप्टो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड वाले बैल ऐकन को भी दबा देना अगर आपने चैक आउट नहीं कर रहे तो आप चैक आउट भी कर सकते हो लिंक इन दे डिस्क्रिप्चन यहां हम डेली बेसिस पर आपको सिगनल्स प्रोवाइड करते हैं ठीक ह तेली बेसिस पर है içeris ties चैट एन इनलिसिस होता है मस्लि एनलेशिण होता है और वीखली एनलेशिछ त्वहता है और यहां पे सीधा हम पोस्ट videos करे थे चेखंग कर सकते कि लिंक इन फिर्याय widgets सबसे बड़ी हम न्यूज का वर अब कर लेते हैं जो सबसे बड़ी न्यूज लेकिल के आती है तो ब्लॉग.com से लेकिल के आती है देन जो न्यूज है हमारी विटालिक बूटेन की तरफ से है जो सी ही हुए एथिरियम के तो उन्होंने बताया कि जी कैश और जो डोच को इन क्रिप्टो करेंसी को पक्चाएन के लिए दूसरे ब्लॉक चे decision अनिंक के जरिए हम काम करते थे इसमें ृटी के लिए वर्क होता था तो वही इसमें बताया गया कि अब प्रूफ ऑफ स्टेक से क्रिप्टो में स्केलीडिस होगी एक कृप्टो को को दूसरी क्रिप्टो क में हमें देखने को मिल सकते हैं, okay, so एक अच्छी कासी हमें पॉजिटिव न्यूस देखने को मिलती है, इस तरीके से अगर ऐसा हुआ तो पॉसिबल हुआ तो फूचर में, so अब यही बिसिकली न्यूस में बतायागे, जो हमारे एथिरियम के को फाउंडर है, विटालिक फॉलो कर सकता है, जैसे हमारा एथिरियम प्रूफ अवर्ट से प्रूफ अव स्टेक में एंटर को रहा है, वैसे हमारे जो जी कैश अंड डोज कोईन है, यह भी आने वाले टाइम में, हमारे मेन नेट में, ब्लॉक्चेन इवेंट में, हमें बिसिकली देखने को मिल सकता ह है, कि Zcash and Dogecoin, अब हमें Proof of Stake में देखने को मिल सकते हैं, तो इन्होंने यही बताया है, Proof of Stake Mature, इन्होंने बताया है, कि Zcash है, और Hopeful Dogecoin, जो हमें POSN में, देखने को मिल सकता है, सून, Friday को Vitalik Bruton ने यह बात कही थी, okay, सो मतलब, tomorrow यह बात बोली गई थी, कि Zcash और हम हमें power of stake में देखने को मिल सकता है easily कि proof of stake में easily हमें देखने को मिल सकता है so news में यही बताया गया चाहरा दूसरी नू जब शीबा इनू के related है तो शीबा इनू में basically बताया गया है जो शीबा इनू है moving back to important price range here what next so basically guys आप जानते हो जो हमारा शीबा इनू है बहुत दिनों से consolidation कर रहा था एक particular range में तो उसी range के अंदर हमें initial range भी देखने को मिला थे new range देखने को मिला यह consolidation होने के बाद हमें अच्छा कासा breakout देखने को EMA के पास आ चुका है okay तो इसमें हम basically कह सकते कि हमें एक major break even या फिर breakout देखने को मिल सकता है यानि कि अभी break even पर आ चुका है देन हमें breakout देखने को मिल सकते आने वाले time pace के अंदर Shiba Inu के अंदर so इस basically news में यही बताया गया है और हमारी volume भी जो है फेड कर रहे थी यानि कि एक बहुत छोड़ी छोड़ी volume हमें इसमें देखने को मिली है इस graph में जो इन्होंना technical analysis करके बताया है Shiba Inu का तो इसमें यही बताया गया है तो अच्छी खासी यह भी positive news है कि अभी आने वाले time पर हमें only एक से दो दिन के अंदर एक अच्छा कासा एक breakout देखने को मिल सकते है Shiba Inu में तो अब चलते हैं हम अपने fundamental analysis पर देन करते हैं आज का crypto में चल किया रहा है तो जग global market cap है आज 941.78 billion dollars के करीब है 2.55% अप है देन bitcoin की बात करी जाए तो 1.49% अप है 19,044.70 के करीब इसका price चल रहा है देन ethereum की देखी तो 3.05% अप है 13.29.000 के करीब इसका price चल रहा है देन BNB की बात करी जाए तो 2.98% अप है 279.64% इसका भी price चल रहा है देन XRP का देखे तो 1.92% down है 0.476 cents के करीब इसका price चल रहा है देन यहार memes project का देखे तो 9.17% अप है आम कह सकते हैं डोज को इन में एक अच्छा खासा हमें breakout देखने को मिला है okay memes rally हमें basically देखने को मिली है इसके अंदर अभी पूरी rally तो नहीं बोलेंगे लेकिन अच्छा खासा breakout देखने को मिला है then trading भी उपर चलते हैं आज के बनाते हैं trade execution की कैसे हम trade ले सकते आने वाले आज के time frame पे okay तो सबसे पहले हम global indices को देख लेते हैं जो मारा SMP 500 है यार वो हमें एक अच्छा खासा pullback देखने को मिला इस इसके अंदर basically SMP 500 के अंदर यानि कि ये अपने एक जो ये इसका demand दे रही था बस ये इसका supply zone बनने ही वाला था बट थोड़ा सा उपर candle ने closing दी और एक अच्छे खासी bullish मारुबूज हो candle हमें basically इसमें देखने को मिला है तो हम कह सकते यार अब आने वाले टाइम पर हमें एक अच्छा खासा crypto में और अच्छा खासा moves देखने को मिल सकता है क्योंकि में भी यहां से अब एक corrective wave या फिर एक छोटे time frame के लिए corrective में जा रही हो तो अब अपना वही range में चल रहा है यह के नीचे आए जा रहा है तो यह nifty 50 का मैंने आपको बता दिया दन bank nifty को देखें तो banking sector में देखें तो यार जो भी हमारे इसका all over indices है यह भी अपने supply area के अंदर ही है यह भी वापिस से नीचे के तरफ आया है यानि कि हमें major crash देखने को मिला है चोटा सब यह अपने bank nifty के अंदर तो हम कह सकते हैं फ्रेम पर हमें accumulation phase में market देखी है DJI की तो हम कह सकते हैं यार अब cryptocurrency market में हम एक थोड़ा सा एक अच्छा कासा uptrend देखने को मिल सकता है तो यार DJI भी हमारा थोड़ा uptrend में है तो यार अब हम करते हैं आज का chart analysis then trade execution signals में आपको देता हूँ तो सबसे पहले हम bitcoin की बात करी जाए तो bitcoin का अभी 19,000 36 पर price इसका चल रहा है देन यार इसका अभी हम consolidation phase में इसको देख रहे है तो यार इसका जो भी accumulation area रहेगा वह 19,176 के करीब रहेगा देन अगर यह इसी area पर retest करने आता है तो आप entry ले सकते हो रिस्टू reward अपने बड़े गर सकते हो तो BTC का मैंने बता दिये और अगर इसके अंदर distribution phase आता है तो 1,2 तक का minimum आप अच्छा का सा एक target बना सकते हो bitcoin के अंदर तो इसमें basically यह भी retest दी दिया है तो आप इसको live अभी इस position पे भी आप इसमें entry कर सकते हो तो जब तक यह YouTube में video publish करूँगा आप तब भी वीडियो देखके इसमें entry ले सकते हो okay retest दीने आया है एक certain point पे 1337 पे तो में भी यहां से हम मार्केट में में भी bullishness देखने को मिल जाए okay बस candle close होने का wait करना गर यह इसके ऊपर close हो जाती है अपना रिजिस्टंस एरिया है 1336 रुपे का तो आप इसके ऊपर entry ले सकते हो okay और अगर इसके में fake breakout होता है तो यानि कि देखो यह candle इसके नीचे close हो जाती है तो अगर candle इसके नीचे close हो गई तो आप इसमें बिल्कुल आपको बता दिया देखने को मिल जाए okay एक अच्छा कास बुलिशन सामें देखने को मिला है अभी आने वाले टाइम फ्रेम पे डेन अगर यह रिटेस्ट करने आता है यह अपने इस एरिया पर 0.48 53 सेंट तो आप एंट्री कर सकते हो okay तो बेसिकली अगर मैं आपको बता इस नीचे जाद सकते है okay तो यहार हम देख सकते हैं 3% का टार्गेट इसली बना सकते है okay तेन यहर मेम्स प्रोजेक्ट का देखे तो शीवा में अच्छा कासा ब्रेक आउट हमें देखने को मिल गया है एक लॉंगर टाइम फ्रेम पे इसने कंसॉलेडेशन करा है न्यू र है शीवा इनुमें देखे तो यहार डोज कोई में अभी कंसॉलेडेशन फेज चल रहा है यहर अगर इसके अंदर एक्ट्यूमिलेशन फेज आता है तो रीटेस्ट के बाद आप इंट्री कर सकते हूं जो इसका रेजिस्टेंस रहेगा वह 0.06675 के करीब रहेगा देन इस सारे जो हमारे कॉइन से लिस्टेड जो है आज सारे वेरिफाइड है आप ट्रेड एक्जिकूशन इन सम्में कर सकते हूं और एक अच्छा कासा प्रॉफिट बना सकते हूं तो यह जो चार्ट से मैं अभी टेलेग्राम अब चैनल पर अपने शेयर कर रहा हूं तो आप हमा लिंक होगा टेलेग्राम चैनल का यह डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगा तो प्लीज यह लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलेग्राम चैनल को भी चेक आउट कर सकते हूं तो यार वीडियो में इतना है ओके उड़ बड़ाएगगगगगगगगगग